देखो आप लोग को स्पष्ट दिख रहा है। आरती अच्छा से दिख रहा है, देखो तो। सर हिंदी मीडियम में नहीं हो, होगा सर, सब होगा, दोनों को लिख दिए हैं, देख लो। जो तुम लोग को, तुम लोगों ने कहा था कुछ बच्चे ने कि सर हम लिख नहीं पाते हैं, तो थोड़ा सा अपने लैंग्वेज में लिख के हमको बताइए, या एन सी ई आर टी के लैंग्वेज में लिख करके हमको नोट्स टाइप का दे दीजिए, इसलिए मैंने ऐसा किया। तो दोनों को एक साथ कर देंगे, चूँकि इंग्लिश मीडियम हिंदी मीडियम का दोनों का पीडीएफ लिख करके अलग से नहीं हो सकता है, दोनों को साथ में कर देंगे, परेशानी नहीं होगा। क्योंकि बोर्ड दिख रहा है पूरा, आप देख रहे हैं, और जो भी है आपको राइटिंग अच्छा दिखना चाहिए, आपको लिखने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, सिर्फ समझना है। और ये आपको अगर आप चाहेंगे तो हम भेज भी देंगे आपके पीडीएफ पे, या इसे आप नोट कर लीजिएगा। इसलिए परेशानी क्या हो गया, कम हो गया। हिंदी अंग्रेजी दोनों एक साथ कर दिया, क्योंकि अब आप लोग जिद करने लगे कि सर पाँच लाइन छः लाइन या जो भी हो सकता है प्रॉपर लिख दीजिए। सभी को <clears throat> नमस्कार है, आप आ जाइए, यहाँ पर जुड़ जाइए। आप लोग को बोर्ड दिख रहा है ना, सिर्फ थोड़ा जल्दी जल्दी ही करेंगे, तबीयत ठीक नहीं है, आज हम भी कर रहे हैं ना, तबीयत ठीक नहीं है, उस दिन से नहीं कर पाए, वजह ठंडी है, तो क्या बोले हम आपको, बस आज पढ़ा रहे हैं, सुबह भी नहीं पढ़ा पाए थे, लेकिन आप लोगों को पढ़ा रहे हैं, और कोई बात नहीं है। एक साथ कर देंगे इंग्लिश और हिंदी, समस्या समाप्त हो जाएगा। लिखा हुआ, क्योंकि सबने जिद किया कि सर लिख के थोड़ा दे दीजिए, तो आइए लिख करके देखते हैं। देखिए नेक्स्ट सवाल जो तीस था उसमें आपका था कि जेनेटिक इंजीनियरिंग क्या है, या इसको कहते हैं रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी क्या है। तो दो शब्द, एक जेनेटिक इंजीनियरिंग आया और दूसरा जो आपका आया है वो है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। दोनों का मतलब एक होता है, क्योंकि रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी भी वही है, जेनेटिक इंजीनियरिंग भी वही है। तो यहाँ पर क्या कहता है कि जब कोई आप डीएनए या आरएनए को चेंज करते हैं, डीएनए या आरएनए को किसी जीव का चेंज करते हैं और फिर इस चेंज किया हुआ डीएनए को किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म में डालते हैं, किसी और ऑर्गेनिज्म में डालते हैं, इसी का नाम है जेनेटिक इंजीनियरिंग। हमने कुछ विशेष बोला नहीं है, आप लोग को टेंशन नहीं लेना है कि हमने बोला जेनेटिक इंजीनियरिंग जो होता है उसी का दूसरा नाम है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। इसमें क्या किया जाता है कि किसी भी जीव का डीएनए या आरएनए को चेंज किया जाता है, और जब डीएनए आरएनए को आपने चेंज कर दिया तो वो चेंज किया हुआ डीएनए आरएनए को किसी दूसरे जीव में डाला जाता है जिसको होस्ट कहते हैं। और इसके बाद इसका फिनोटाइप, फिनोटाइप का मतलब जानते हैं कि आप इसको फिनोटाइप बोलते हैं, अंग्रेजी और हिंदी दोनों में फिनोटाइप। इसको आप चेंज करते हैं, मतलब उसका जेनेटिक बनावट चेंज हो गया तो फिनोटाइप भी चेंज हो गया। तो यहाँ पर मैंने सिर्फ वही डिफिनेशन लिखा है कि the techniques to alter, alter का मतलब चेंज करना, the chemistry of genetic materials DNA या आरएनए हो, and introduce these into host organism, इसको हम होस्ट ऑर्गेनिज्म में डाल देते हैं और change the phenotype of the organism, जिसमें हमने डाला था उसका फिनोटाइप चेंज हो जाता है। अब इसी को हिंदी में भी वही लिख सकते हैं कि यह एक विशेष तकनीक है, दिख रहा होगा, यह एक विशेष तकनीक है जिसके द्वारा अनुवांशिक पदार्थ डीएनए या आरएनए का रासायनिक बनावट को परिवर्तित किया जाता है एवं इसे होस्ट जीव जिसमें डाला जाता है उसको होस्ट कहते हैं, होस्ट जीव के अंदर प्रवेश कराया जाता है एवं इस जीव का फिनोटाइप परिवर्तन किया जाता है। इसे हम क्या बोलते हैं, जेनेटिक इंजीनियरिंग। जेनेटिक इंजीनियरिंग का मतलब सिंपल है कि हमने जीन चेंज किया, डीएनए चेंज किया चाहे आरएनए चेंज किया, इसको हम जेनेटिक इंजीनियरिंग करते हैं। जैसे मानव का जीन को हम ले करके बैक्टीरिया में डाले तो बैक्टीरिया में क्या हुआ कि जीन आपने चेंज किया, होस्ट बैक्टीरिया हो गया, होस्ट का मतलब परपोषी। तो आपका शुद्ध दो एग्जाम्पल भी दिए कि इंसुलिन जो है जीन को ई कोलाई में प्रवेश किया जाता है। इंसुलिन जीन पहले आप मनुष्य से निकालते हैं और इसको कहाँ डालते हैं, ई कोलाई में। तो बोलिए इतना आपको कोई दिक्कत है? अंग्रेजी वाला अंग्रेजी में लिखेंगे, एग्जाम्पल दोनों लिखेंगे एग्जाम्पल में अंग्रेजी वाला अंग्रेजी लिखेगा, अंग्रेजी में हिंदी वाला हिंदी में लिखेगा। कहीं परेशानी है कि यह एक विशेष तकनीक है जिसके द्वारा अनुवांशिक पदार्थ का डीएनए या आरएनए का रासायनिक बनावट को चेंज किया जाता है, परिवर्तित किया जाता है, एवं इसे कहाँ डाला जाता है, होस्ट जीव में। हाँ, इसे डालने के बाद उसका फिनोटाइप क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। बोलो यहाँ तक कोई दिक्कत है इसमें? लिख लोगे या स्क्रीनशॉट ले लेना आराम से, हिंदी वाला हिंदी, अंग्रेजी वाला अंग्रेजी, दोनों को लिख के चल रहे हैं। अगर परेशानी होगा तो बोलना, ठीक है। आ जाओ, ये अब आ गया। 31 नंबर है रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज। ये बार बार पूछता है कि what is the restriction endonuclease. हम साइड हो जाएंगे। रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज क्या है, यानी प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज क्या है। पहला बात तो एक बात जान लो कि यह एक एंजाइम है, जहां पर एज लगा रहे उसको हम लोग कहते हैं एंजाइम। तो पहला बात तो ये क्या है, एंजाइम, चाहे अंग्रेजी में लिखिए चाहे हिंदी में। तो पहला है दिस इज एन एंजाइम, यह एक एंजाइम है that cut the double strand DNA, एक धागा नहीं दोनों धागे को काटा जाता है at specific site called restriction endonuclease. इसको रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज कहा जाता है। मतलब ये रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज कुछ नहीं है, यह एक एंजाइम है, और ये एंजाइम जो है आपका, ये जो एंजाइम है ये डीएनए के दोनों धागे को एक साथ काटता है, अकेला नहीं काटता है। डीएनए के दो धागे हैं, दोनों को एक साथ काटता है, और जिस जगह काटता है उसका नाम तुम लोगों को पता है? कोई बच्चा हमको उधर से गाइड करो तो कि जहां पर काटता है उसको क्या कहते हैं। रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज जहां पर काटता है, यह ऑब्जेक्टिव भी पूछा जाता है कि कहां काटता है, डीएनए के किस जगह पे काटता है। कोई बच्चा का अगर जवाब आ जाए तो ठीक है, क्योंकि वो भी आपका सजेशन में है और वो भी वीवीआई है, सजेशन में रहे या ना रहे वो भी वीवीआई है। रेस्ट्रिक्शन साइट जस्मिन, ठीक है। प्रिंस तो आर रेस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएज बोला, रेस्ट्रिक्शन साइट, ठीक है। चलो आरती, और कोई बच्चा? दूसरा नाम भी बोला जाता है, दूसरा नाम भी बोला जाता है, तुम लोगों को शायद ये नाम नहीं याद है, पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस, पैलिंड्रोमिक अनुक्रम। तो यही हमने लिखा है, अंग्रेजी में बताया, हिंदी में वही है। एक एंजाइम है जो डीएनए के दो धागे को एक साथ निश्चित जगहों पर काटता है, इसे हम प्रतिबंधन एंजाइम कहते हैं। और इसका दो एग्जाम्पल याद रखोगे। कितने एग्जाम्पल? कोई बात नहीं शैलेश, नहीं पता है तो पैलिंड्रोमिक अनुक्रम आपको याद होगा।
पैलिंड्रोमिक अनुक्रम को ही कहते हैं रेस्ट्रिक्शन साइट। रेस्ट्रिक्शन साइट का मतलब प्रतिबंधन स्थल, जहां पर डीएनए को काटता है कौन, ये आपका रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज। कहीं कोई दिक्कत? तो this is an enzyme, this is an enzyme that cut the double stranded DNA at specific site called restriction endonuclease. एक एंजाइम है जो डीएनए को दो धागे को एक साथ एक निश्चित जगह पर काटता है। दो ठो एग्जाम्पल याद रखोगे, तुम लोग को याद है अनुक्रम घुंडी, ये भी चलेगा लेकिन बहुत ही लोअर हो गया बायो में। इकॉर फर्स्ट कहां से प्राप्त करते हैं? It is obtained from E coli. और दूसरा है हिंड टू। इस हिंड टू और इस दोनों को तुम एकदम याद रखोगे, दोनों ऑब्जेक्टिव में भी पूछा जाता है। ये दोनों जो है आपका ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है कि इकॉर जो है किससे प्राप्त करता है, तो इकोलाई से प्राप्त करते हैं। और हिंड टू किससे प्राप्त करते हैं, तो आपको पहला एंजाइम यही है, पहला रेस्ट्रिक्शन एंजाइम यही है जो कि तुमने प्राप्त किया था, ये हम लोगों ने प्राप्त किया था किससे, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजी। तो हमने ऑब्जेक्टिव के साथ साथ यहाँ सब्जेक्टिव भी कर दिया कि अगर दो एग्जाम्पल है तो एग्जाम्पल दे दो और साथ में इसका ऑब्जेक्टिव भी दिमाग में रख लो कि इकॉर जो है इकोलाई से प्राप्त होता है और हिंड टू कहाँ से प्राप्त होता है, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजी से। हिंड टू, दो एंजाइम याद रखना। क्लियर है यहां तक कि रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज क्या है? यह एक एंजाइम है जो कि डीएनए के एक निश्चित जगहों पर काटता है और डीएनए के एक धागे को काटता है कि दोनों धागे को काटता है, दोनों धागे को एक साथ काटता है। क्लियर है? इसका चाहे तो आप ले सकते हैं क्या, इसका चाहे तो आप ले सकते हैं, आप एक साथ यहां पर छोटा कर देते हैं, एक साथ आप ले सकते हैं स्क्रीनशॉट एक साथ, कहीं कुछ दिक्कत नहीं है। एक बार पढ़ लेना, लिखने का जरूरत नहीं है, हम लिख भी दिए हैं। अब क्या करें, कुछ बच्चे ने बोला कि सर दो चार लाइन पांच लाइन हमको लिख के बता दीजिए। अब लिख के भी बता रहे हैं, लेकिन अलग-अलग नहीं बता सकेंगे, दोनों को एक साथ बताएंगे, इंग्लिश और हिंदी, चूंकि दोनों को लिखते लिखते दोनों को अलग-अलग बताने में समय लगता है। प्राप्त किया आप लोगों ने क्या मैंने बत-, बोला, इसको आपने समझा कि यहाँ पर आपका ये वाला ऑब्जेक्टिव जरूर याद रखना। अगर आपका दो नंबर में नहीं पूछा रेस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियस, तो एक चीज याद रखना है कि इसका ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है। एक और इकोलाई से प्राप्त करते हैं और हिंड टू, और वैसे जितने भी रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस है वो लगभग बैक्टीरिया से प्राप्त करते हैं। नहीं सर, हम कहीं नहीं जुड़े हुए हैं, हम अपने आप से जुड़े हुए हैं।
इक्कीस से वीडियो कहाँ है सर? इक्कीस से पिछले क्लास में पढ़ाया है सर, चूंकि इक्कीस से लिखा नहीं है, इकतीस है। चलिए आइए, अब आ जाइए, बायोरिएक्टर क्या है? तो बायोरिएक्टर क्या है, 2000 ये 203 पेज में है एनसीईआरटी में। तो थोड़ा सा एनसीईआरटी के बीच में हम लोग चलते हैं, देखिए कहाँ पर है। यहाँ पर आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों को एक साथ कर देते हैं। इसे मैंने इंग्लिश वाले को कर दिया है, क्योंकि यहाँ पर आपका है इंग्लिश ही लेते हैं, हिंदी कर देंगे वहां पर। यहां पर आ जाओ, आपका मुझे लगता है कि ये वाला है, ग्यारह एक बारह ना, ग्यारह और ये बारह। <clears throat> आ जाइए यहां पर देखिए, जरूर होगा वीडियो, नहीं होगा तो फिर देखेंगे हम। देखो थोड़ा बड़ा कर दे रहे हैं और यही वाला फिगर बनाना है, ये वाला नहीं बनाना है आपको। बनाना किसको है, ये वाला। इसमें मैंने कुछ नहीं बोला था, मैंने बोला था एक सिलेंडर बनाना है आपको, ये वाला, और ये सिलेंडर को जो है ऊपर में एक जो है आप ऐसे करके मोटर से जोड़ दीजिए, ये मोटर का सूचक है। तो ये तो आपका मोटर हो गया। इधर से दो रास्ते जा रहे हैं, एक रास्ता से एसिड बेस को पीएच को जान, इसको मापते हैं कि पीएच इसका क्या है। इस मीडियम में इसके अंदर हम बैक्टीरिया को क्या करते हैं, बैक्टीरिया है या कोई ईस्ट है, इसको कल्चर करते हैं। कल्चर का मतलब हुआ वृद्धि करते हैं इसके अंदर। तो इसके अंदर जो है अगर पीएच बढ़ जाए या जो है आपका एसिड बढ़ जाए या घट जाए तो ये ग्रो नहीं करेगा। इसके द्वारा हम कंट्रोल करते हैं इसका पीएच, यानी कितना अम्लीय है और कितना क्षारीय है। तो इसके द्वारा इसको कल्चर किए। अब एक रास्ता और है ये वाला, जिसके द्वारा हम स्टीम डालते हैं। स्टीम का मतलब होता है भाप।
आप भाप डालते हैं, भाप इसलिए डाला जाता है, यानी जिसको कहते हैं वाष्प। वाष्प इसलिए डाला जाता है कि पहले से अगर कोई बैक्टीरिया है तो ये वाष्प जा करके उस बैक्टीरिया को मार देता है। ताकि हम ये चाहते हैं कि कोई वैसा जीव इसमें वृद्धि करे जिस जीव से हमको मतलब है, दूसरा कोई वृद्धि ना करे, तो इसीलिए स्टीम डाला जाता है। एक चीज और कर लेना, इसमें एक रास्ता और देना जिसके द्वारा आप क्या डालते हो, बैक्टीरिया को डालते हो और तथा क्या डालते हो, कल्चर माध्यम। क्या डालते हो, कल्चर माध्यम, जिसको हम लोग अंग्रेजी में कहते हैं कल्चर मीडियम। क्योंकि बैक्टीरिया को डालेंगे तो वहीं पर डाला जाता है जहां पर वृद्धि करे, तो वृद्धि करने के लिए हम लोग इसमें कल्चर माध्यम डालते हैं। यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है। अब ये मोटर सूचक है, अब इसके पास यहां देखिए फोम को ब्रेकर करने वाला है, मतलब ये पंखी जब घूमेगा तो ये जैसे ही ऐसे करके घूमेगा तो ये फोम को ब्रेकर करेगा, मतलब झाग को तोड़ने वाला। इसका नाम क्या है, झाग को तोड़ने वाला। झाग जितना बनेगा उतना ही दिक्कत होगा कल्चर करने में, इसलिए झाग को तोड़ा जाता है किसके द्वारा, ये फोम ब्रेकर के द्वारा। अब यहां जो पंखी दिख रहा है जिसको इंपेलर कहते हैं, फ्लैट ब्लेडेड इंपेलर, ये जब घूमता है, यहाँ रेड टाइप का पहले से दिया हुआ है कि ये घूमता है तो क्या करता है, इसके कल्चर मीडियम को घुमाता है, और कल्चर मीडियम को जब घुमाएगा तो इसमें जो मीडियम में जो पोषक तत्व है ये नीचे नहीं बैठेगा। शीशा बोतल जो है आप ले लीजिए, बोतल घर में, उसमें पानी ले लीजिए और चीनी ले लीजिए। आप जितना स्पीड से उसको घुमाइएगा चीनी उतना ही घुल करके चारों तरफ मिला रहेगा, और नहीं तो कहाँ बैठ जाएगा, नीचे बैठ जाएगा। सिंपल सा बात है, इसमें भी यही करते हैं। अब इसमें कल्चर मीडियम है जिसको कल्चर ब्रोथ बोलते हैं। इधर से मैंने स्टेराइल एयर दिया। एयर इसलिए दिया जाता है कि कुछ बैक्टीरिया सबको या कुछ जीव सबको कल्चर करने के लिए हमको फ्रेश एयर चाहिए, तो इससे एयर दिया जाता है। इसके बाद इससे प्रोडक्ट भी निकाल सकते हैं, ऐसे करके दे देना है, इससे क्या निकलता है, आपका प्रोडक्ट निकलता है, जो मैंने पहले प्रैक्टिस कराया है। तो इसमें भी कोई दिक्कत है, इसको एक बार प्रैक्टिस करना है आपको। वेसल्स कैसे बनाया जाता है इसको नहीं लिखना है आपको, सिर्फ इसी को बनाना है। What is bioreactor? Bioreactor is the vessels, ये वेसल्स है, ये बर्तन है जिसमें हम बैक्टीरिया को कल्चर करते हैं, और तो कुछ नहीं है बाबा। इसके बाद है कि इसमें बहुत कुछ दिया जाता है, जैसे रास्ता, जैसे कि आपका फ्रिज है तो फ्रिज में क्या है आपका, इसमें सतह दिया गया है, किसी में इसमें एप्पल डालते हैं, किसी में वेजिटेबल भेजी डालते हैं, इधर से करंट का आउटपुट है, यहाँ पर स्विच है, उसी तरह से कंट्रोल करने का सारा सिस्टम होता है किसमें, बायो रिएक्टर में। यह बायो रिएक्टर जो है खास करके हम लोग को कल्चर करने के लिए उपयोग होता है, ठीक है।
देखो भाई, हमको पता नहीं है, बाकी बात जिन्होंने स्टार्ट किया है और जो भी स्टार्ट किए हैं सुपर थर्टी वन, उनको मेरी तरफ से शुभकामनाएं। भविष्य में जितने भी बच्चे हैं जो कि देखा करते हैं, आ, जो कि ऐसे हमारे बिहार में दो तरह के स्टूडेंट हैं, एक हैं जो कि प्लस टू करना चाहते हैं और दूसरा वो है जो कि मेडिकल और नीट में क्वालिफाई करना चाहते हैं। तो भागलपुर में एक अगर माहौल बन रहा है सुपर थर्टी वन के नाम से, जो कि मैंने भी सुना बच्चों के द्वारा, तो बहुत अच्छा है, सराहनीय है। और हम जुड़े ना जुड़े, लेकिन मेरे तरफ से हमेशा सपोर्ट है भाई कि बच्चे आए यहाँ पर कुछ करके जाए, बहुत अच्छा रहेगा। ऐसा नहीं है, जो भी हैं, जो भी टीचर हैं, उनको बहुत बहुत धन्यवाद कि ऐसा ऐसा जो है मौका क्रिएट कीजिए, ताकि भागलपुर में जो हब बना हुआ है बच्चों का आने का, जो यहाँ पर मकसद है, बहुत सारे बच्चों का पूरा होगा। ऐसे सामान्यतः बच्चे तो आप जानते हैं कि लोग जो है इंटर और मैट्रिक करना, इंटर के बाद जो है ग्रेजुएशन करना चाहता है और कंपटीशन में भाग लेना चाहता है जनरल में, लेकिन जो लड़के करना चाहते हैं उनके लिए एक अच्छा प्लेटफॉर्म है। अगर जिन्होंने भी बनाया है, उतना विस्तृत नॉलेज मेरे पास तो नहीं है सुपर थर्टी वन का, बट बट मैं क्या कहूँ, बहुत मैं होपफुल हूँ कि ये आगे सक्सेस हो और बच्चा इससे बहुत बहुत ज़्यादा लाभ हो बच्चे को। और बाकी बात देखते हैं आगे क्या होता है, सुनते हैं, ठीक है। आइए, तो ये आपने सुना एसिड बेस पीएच, इसमें कहीं कोई दिक्कत है? इसको बना लेंगे आप, इस फिगर को बना लेंगे एक बार कंट्रोल, इसको नहीं बनाया मैंने क्योंकि आप बार बार, ठीक है, कहीं कोई दिक्कत है, कहीं कोई दिक्कत है क्या, परेशानी है? इसको बनाना होगा, एक बार प्रैक्टिस करना होगा, पांच नंबर का ही पूछ देता है। आ जाएं आप, आज जितना भी सवाल को मैंने पीडीएफ इंग्लिश और हिंदी बनाया सबको समझा देंगे, और सबको आप कुछ नहीं करना है, अब, अब अपने से लिख सकते हैं क्योंकि मैंने लिख के दिया है। आ जाओ, अब जो है यहाँ पर आ जाओ, जो मैं पढ़ा रहा हूँ आपको, तो बायोरिएक्टर हो गया, और बायोरिएक्टर के बाद ये जो मैंने आपका सवाल बनाया ये बायोरिएक्टर हो गया, 203 पेज में है, मैंने लिख दिया है, कहीं कोई दिक्कत? अब आ जाइए, ये वाला बच्चों को पढ़ाए थे इंग्लिश मीडियम को, what is the downstream process, अनुप्रवाह संसाधन क्या है। अब एक सवाल है तुम लोग से, जैसे कि मैं बता दूं कि बायोरिएक्टर, जैसे ये बायोरिएक्टर अभी आपने पढ़ा कि ये बायोरिएक्टर है, ठीक है, इस बायोरिएक्टर में जब आपने बैक्टीरिया को डाला और बैक्टीरिया को डालने के बाद जब ये कल्चर पूरा हो गया, कल्चर जब पूरा हो गया तो इसमें प्रोडक्ट बना होगा कि नहीं बना होगा? प्रोडक्ट बना होगा, चाहे जो प्रोडक्ट बनाए, चाहे आप ईस्ट को डालिए तो ईस्ट को डालने के बाद आपका क्या बनता है जानते हो ना, अल्कोहल बनता है। तो अल्कोहल में और भी चीजें हैं ना, तो सिर्फ आपको किसको निकालना है, आपको अल्कोहल को निकालना है। सिर्फ आपको किसको निकालना है, अल्कोहल को निकालना है। तो इसी अल्कोहल को शुद्ध रूप से बाहर निकालना और इसको क्या करना, सेपरेट करना, अलग चीजों से इसको अलग करना, शुद्ध करना और मार्केट में बेचना या आदमी के द्वारा उपयोग करना, इसी को कहते हैं अनुप्रवाह संसाधन। तो पहला बात तो जान गया, तो मैंने वही लिखा कि जब कभी प्रोडक्ट आपका बन जाए, when the products are synthesized in the bioreactor, bioreactor में जब आपका प्रोडक्ट बन जाए, now the process in which the products are separated, separated and क्या होगा, प्यूरिफाइड, प्यूरिफाइड। दो शब्द को याद रखना है, एक आपका सेपरेटेड और दूसरा क्या, purified. These are called downstream process. Downstream process का मतलब कि बायोरिएक्टर में बनने के बाद, बायोरिएक्टर में बनने के बाद जो प्रोडक्ट है, उस प्रोडक्ट में जो प्रोडक्ट एकदम शुद्ध रूप से आपको निकालना है उसको अलग कीजिए, शुद्ध कीजिए, इसके बाद यूज कीजिए। All this process is called अनुप्रवाह संसाधन। This is called in English downstream process. तो हमने कुछ ऐसा लिखा नहीं है, हमने लिख दिया है। और इसके बाद हिंदी में भी वही है, जब बायोरिएक्टर में दिख रहा है, फटा नहीं ना आप लोगों को, जब हाँ हेलो जी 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 जी, जब बायोरिएक्टर में उत्पाद बन जाता है, देखिए अपना लैंग्वेज है, तब वह प्रक्रिया जिसमें हम उत्पाद को शुद्ध और अलग किया जाता है, शुद्ध और क्या किया जाता है, अलग किया जाता है, इसे क्या बोलते हैं, अनुप्रवाह संसाधन कहा जाता है। जैसे एग्जाम्पल भी लिखोगे तो ज्यादा नंबर मिलेगा कि ई कोलाई में निर्मित इंसुलिन, ई कोलाई के द्वारा निर्मित इंसुलिन को क्या करते हैं, शुद्ध रूप से अलग करके मार्केट में बेचना। तो ये आपका डाउन स्ट्रीम प्रोसेस है। इसमें कहीं कोई दिक्कत है आपको? What is the downstream process या write about the downstream process in which the, हाँ, in which the products which are form inside the bioreactor, which is first two things are occurred with this या work with this. The first is the separation and second one is the purification. दो ही चीज करना है, जो बायोरिएक्टर में पदार्थ बना उसको शुद्ध रूप से आपको अलग करना है, सेपरेट करना है, इसके बाद हम लोगों के द्वारा उपयोग होगा तभी, नहीं तो उसमें बहुत सारा क्या है, अदर चीज है जिसके कारण हमको बॉडी में रिएक्शंस हो सकता है। जैसे आपने पोलियो वैक्सीन बनाया, पोलियो वैक्सीन बनाया तो बायोरिएक्टर में किसी में बनाया होगा, तो पोलियो वैक्सीन के साथ वायरस का भी तो चीज है, वायरस का भी चीज है, चूंकि वायरस के द्वारा ही बनाया जाता है। हाँ, इसके बाद अन्य चीजें भी है, अन्य केमिकल भी है, उस सबको शुद्ध रूप से अलग कर देना है। सिर्फ किसको निकालना है, पोलियो वैक्सीन को। इसके बाद इसमें कोई परेशानी है, इसको आप लिख सकते हैं या फिर आप इसको क्या कर सकते हैं, यहां से यहां तक आप ले लीजिए, आप क्या ले लीजिए, इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, देख लीजिए, शुद्ध रूप से आपको दिख रहा होगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। डाउन स्ट्रीम प्रोसेस, अनुप्रवाह संसाधन क्या है, when the product synthesized in bioreactor, bioreactor बनता है। Now the process in which the products are separated and purified, these are called downstream process. अब भी तो लिखने में दिक्कत नहीं होगा ना, जो इतना बच्चा को एकदम डर लगता है कि हम कैसे लिखेंगे, क्या करेंगे, इतना भी डरना नहीं है। अपने से शब्द को बनाइए, शब्द को नहीं बना पाओगे तो आगे दिक्कत है। अभी तो ट्वेल्थ निकल जाएगा। हो गया, हो गया सर, आ जाइए। अब यहां पर आ जाइए, देखिए फंक्शंस ऑफ द फॉलोइंग, निम्न का कार्य। ये सवाल में आपका एक ठो ऑब्जेक्टिव आएगा, एक ठो दो नंबर आएगा। अब जो आ जाए, तीन दिया है मैंने, कौन कौन है देख लीजिए। फंक्शंस ऑफ द फॉलोइंग, निम्न का कार्य बताइए। एक चीज तो तुम लोग जानता है, थोड़ा बड़ा कर देते हैं। एक का नाम काइटिनेज है, तो पहली बात काइटिनेज है तो ये क्या है, एक एंजाइम है। देखिए लास्ट में एज है, काइटिनेज। याद है आपका, एक बात बता सकते हो, ये अगर आपका फंजाई है, जिसको आप फंजाई को कवक बोलते हो, तो कवक का जो सेल वाल है ये किससे बना हुआ है, कोई बच्चा बताओ। तो एक ऑब्जेक्टिव के रूप में हमने पूछा कि ये जो आपका फंजाई के चारों ओर है, ये जो वाल है ये किससे बना होता है, वाल, ये जो भित्ति है किससे बना होता है। ऑल SHORT क्वेश्चन नहीं हो पाएगा, एक दो दिन में कर देंगे बाबू, क्योंकि हमको लिखना भी पड़ता है। सभी बच्चे का डिमांड है कि सर हम बाद में देख लेंगे, हम लिखेंगे कैसे, तो लिख दीजिए थोड़ा। इंग्लिश में एक दो ठो बोला, सब तो नहीं बोला, लेकिन हिंदी मीडियम मैक्सिमम बोला, तो मैंने लिख दिया है कि अब आपको लिखने का भी झंझट ना हो। बीबीआई क्वेश्चन। तो पहले एक बात बताओ कि ये जो फंजाई का सबसे बाहर का जो बॉर्डर होता है, जिसको हम वाल कहते हैं, ये वाल जैसे हम लोग का ये जो है ना स्किन का बना हुआ है ना, ये स्किन, हाँ एपिडर्मिस कहते हैं ना, तो इसका किसका बना होता है, ये फंजाई का जो वाल है किसका बना होता है? किसी का भी आंसर नहीं आ रहा है, थोड़ा दुखी मन है। इसके बाद आप जो करना चाहते हैं कर लीजिए।
सोच के आंसर दीजिए फटाफट। बहुत अच्छा, काइटिनेज, ये काइटिन का बना हुआ है, ये काइटिन का, काइटिन का बना हुआ है, न कि काइटिन का, काइटिनेज नहीं, काइटिन का। ये एक कार्बोहाइड्रेट, ये भी ऑब्जेक्टिव पूछ सकता है। तुम किस घमंड में हो कि सिर्फ ऑब्जेक्टिव करने से हो जाएगा, कॉन्सेप्चुअल पढ़ते नहीं हो और पढ़ते भी हो तो ध्यान नहीं देते हो। तो ये जो काइटिनेज है, ये काइटिन, काइटिन जो है, ये काइटिनेज के द्वारा तोड़ा जाता है। तो बस इतना ही तो लिखा है मैंने, इतना ही तो लिखा है कि काइटिन को तोड़ने वाला कौन है आपका, काइटिनेज एंजाइम है। तो किसका भित्ति को तोड़ता है भाई, कवक का भित्ति। अब देखो कहीं समझने में कोई दिक्कत नहीं है। Break the cell wall, break the cell wall, break the cell wall of fungi, कवक का कोशिका भित्ति को तोड़ता है। एक फंक्शन इसका यही है ही। पहला क्लियर हुआ, ठीक है, कोई बात नहीं। काइटिन की जगह काइटिनेज हो गया, काइटिनेज की जगह काइटिन हुआ, ये सब चलता रहेगा। जहां पर एज है वो हमारा एंजाइम है, जहां पे आपका एज है वहां पर आपका एंजाइम है, और जहां पर आपका काइटिन लगा हुआ है वो एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है, हैं, जिसका नाम है एन, एन ग्लूकाजेमिन, एन ग्लूकाजेमिन, जो कि आपको अभी कोई जरूरत नहीं है। ये वाला क्लियर हो चुका है, इसका भी तुम ले सकते हो क्या, काइटिनेज का ब्रेक the cell वाला फंजाई कवक का कोशिका भित्ति को तोड़ता है। आ जाओ, ये वाला सवाल अभी तुरंत बताए हैं किसी बच्चे को, और आप लोगों को याद है कि पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस क्या है, जिसको कहते हैं पैलिंड्रोमिक अनुक्रम। I hope आपने सुना होगा कि मैंने क्या कहा कि पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस क्या है, सीक्वेंसेस। तो डीएनए का वह जगह जहां पर, जिस जगह पर आपका रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम काटता है, उसी का नाम है पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस। ये वाला सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है इस तीन में कि पैलिंड्रोमिक अनुक्रम क्या है। तो पैलिंड्रोमिक अनुक्रम किसे कहते हैं कि डीएनए का जो दो धागा है, जिस जगह पर, जिस जगह पर आपका कौन काटता है तो कहते हैं रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज। उसी जगह को हम लोग क्या बोलते हैं, उसी जगह को हम लोग बोलते हैं क्या, पैलिंड्रोमिक अनुक्रम। कहीं कोई परेशानी तो थोड़ा सा इसको डिफाइन कर दिया समझने के बाद कि the DNA sequences, हाँ, at which the restriction endonuclease cut, The DNA double stranded, DNA के दो धागे को काटते हैं, इसी को कहते हैं पैलिंड्रोमिक सीक्वेंसेस। अब आ जाइए, इसी को हिंदी में हमने सिर्फ लिखा है, आपके लिए कर दिया है दोनों को एक साथ, कि डीएनए का वह अनुक्रम जहां पर प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज दोनों धागे को एक साथ काटता है उसको पैलिंड्रोमिक अनुक्रम कहा जाता है। कहीं कोई परेशानी है? एक साथ काटता है। एक एग्जाम्पल, इसको रट्टा मार लो अभी से, तुम लोग को रट्टा मरवा चुके हैं हम, हैं? तुम लोग को रट्टा मरवा चुके हैं समझाने के बाद कि मानिए कि ये डीएनए का धागा है तो ये फाइव प्राइम है, ये थ्री प्राइम है, दूसरा धागा ये थ्री प्राइम है तो ये फाइव प्राइम है, बीच में वैसा जगह जहां पर गा टी टी सी हो, यानी G A A T T C, guanine adenine thymine cytosine. उल्टा पढ़िए, इधर भी और इधर भी दोनों एक समान होगा। ये डीएनए का दो धागा है और यहां पर कौन एंजाइम काटता है याद है? एक और फर्स्ट। कौन एंजाइम काटता है? एक और फर्स्ट। कहां पे काटता है? तो जी और ए के बीच में काटता है। ये जी और ए के बीच में काटता है, तो जी और ए के बीच में काटेगा तो ऐसे नहीं कटेगा जी, तो डीएनए कुछ ऐसा हो जाएगा कट करके, यहां पर जी बचेगा, इधर ए ए टी टी सी और यहां पर थ्री प्राइम यहां पर कट गया, और दूसरा जो है थ्री प्राइम यहाँ सी टी टी ए ए और यहां पर जी होगा, इधर कटेगा। तो कहने का मतलब क्या समझा, यहां से कट के अलग हो गया डीएनए। ये वाला को भी भी आई मानिए, एक एंजाइम रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज जिसको हमको पढ़ना है और उसके बारे में बताना है कि कहां कटता है। तो कहां कटता है डीएनए का, किस जगह पर? गा टीटीसी पे। कहां पे कटता है? गा टीटीसी पे। परेशानी बढ़ गया क्या? परेशानी बढ़ गया आप लोगों को? हाँ, यह स्टूपिड क्या है? स्टूपिड क्या होता है? ले रहा है और दूसरे को स्टूपिड बोला। इसको हम कहते हैं स्टिकी एंड। जब आड़ा तिरछा कटे तो इसको कहते हैं स्टिकी एंड, और जब बीच से कटता तो इसको कहते हैं हम लोग क्या? ब्लंट एंड। ये भी लिख सकते हो, तुम्हारे पास कलम का पावर है तो दिवाकर क्यों रोकने वाला है आपको? आप पढ़े हो, लेकिन हमें, हमको तो यहां पर उतना पॉइंट लिखाना है जितना कि आप एग्जाम में कर लो। अब उससे ज्यादा पॉइंट लिखाना है तो हम लोग एक साल तो झक नहीं मारे हैं। हाँ हो गया। ये वाला भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नहीं तो आप रोक करके देख लीजिएगा बाद में, समझते चलिए। ये भी पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस, अंग्रेजी वाला इसको लिखेगा, हिंदी वाला इसको लिखेगा, एग्जाम्पल दोनों लिखेगा, चाहे अंग्रेजी वाला हो चाहे हिंदी वाला। गा टीटीसी, जहां पर इशारा किया है वो इशारों को समझो, इशारा जरूर समझो।
इशारों इशारों में बात को समझो कि एग्जाम अब बहुत नजदीक आ गया है। आ जाओ, हो गया। अब आ जाओ लाइसोजाइम। ये बच्चा सब जानता है कि जब आप रोते हो तो आपके आंख में जो मॉइस्चर आता है, नमी, उस आंसू में बहुत कीमती चीज होता है। वैसे एक कीमती चीज ये भी है लाइसोजाइम। आपके पसीने में भी आता है, आपके लार्वा लार में भी आता है, लेकिन ज़्यादा अमाउंट कहाँ होता है? आपके आंसू में। और ये जो एंजाइम है, बैक्टीरिया जैसे घुसता है, नहीं कहते हैं बाबा, ऐसा बोलता है ना कि आपका जो आंसू है करोड़ों का है, एक बूंद करोड़ों का है, इसीलिए बोलता है कि उसमें लाइसोजाइम होता है। और लाइसोजाइम एंजाइम क्या करता है आपको पता है कि बैक्टीरिया के सेल वाल को तोड़ता है। इसीलिए मेरा आंख खुला हुआ है फिर भी बैक्टीरिया इसमें जा नहीं सकता, अगर जाएगा तो उसको तोड़ देगा। कौन? लाइसोजाइम। क्लियर है? ऑब्जेक्टिव के व्यू से भी, not for the subjective, you just have to read this lysozyme for the objective purpose also. Okay, बहुत कीमती है आप लोगों का आंसू। हम तो रोते ही नहीं है तो हमको आंसू आता ही नहीं है, लेकिन फिर भी जो ये नमी है उसमें लाइसोजाइम होगा। तो आइए, इट इज एन एंजाइम, पहला पॉइंट अंग्रेजी वाला, it is an enzyme that breaks the cell wall of क्या? बैक्टीरिया। सेल वॉल बैक्टीरिया, यहां पर ऑफ लगा दीजिएगा, सर से छूट गया है। सेल वॉल ऑफ बैक्टीरिया, वह एंजाइम जो बैक्टीरिया का कोशिका भित्ति को तोड़ता है। और ये कहाँ रहता है? एक लाइन, यह आंसू में भी रहता है, जिसको आप कहते हैं टीयर। ये it is also present in tear, it is present in tear. एक लाइन ये भी लिख सकते हैं। आप लोग रोते नहीं होंगे, आप लोग को कभी दर्द होता ही नहीं तो रोएंगे कहाँ से? आपको इतना डांटते हैं तो दर्द ही नहीं होता है, घर में भी इतना थुरता है आपको पापा मम्मी, दर्द ही नहीं होता है, तो आप रोएंगे कहाँ से? हो गया क्लियर? आगे बढ़ें। लाइसोजाइम क्या है? आज लगभग उनचालीस चालीस तक कर देंगे, तब दो दिन बचेगा, दो दिन में कर देंगे दोनों को एक साथ निपटारा लिख करके। लिख लीजिएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। एनसीईआरटी का लैंग्वेज है और मेरा लैंग्वेज है, दोनों मिश्रित है, और कहीं का लैंग्वेज नहीं है। क्योंकि आपको लिखना चाहिए to the point according to NCERT, because ये नेशनल बुक है, सब पढ़ता है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म्स। अच्छा, यहाँ पर इस सवाल को दो ढंग से पूछता है, आपकी मर्जी आप कैसे लिखना चाहते हो, क्या समझते हो। जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म्स, अनुवांशिकता रूपांतरित जीव, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं जीएमओ। क्या हुआ नाम? जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म्स। और यह जो नाम है इसी को हम लोग कहते हैं ट्रांसजेनिक ऑर्गेनिज्म्स। दोनों का डिफिनेशन जो है एक है, दोनों का परिभाषा एक है, आप इसको जो है अलग से कुछ नहीं लिख सकते हैं, दोनों एक ही चीज है। अब लिखने का आपका तरीका क्या है, दोनों को हम वही बात लिखना है कि वैसा जीव जिसमें हमने जीन को चेंज किया है, ठेठी भाषा में, गांव के भाषा में, भागलपुर के भाषा में, कि वैसा जीव जिसके अंदर हमने जीन को चेंज किया है, यानी कि जीन को चेंज कर दिया तो उसका जेनेटिकली मॉडिफाइड हो गया। जेनेटिकली मॉडिफाइड का मतलब तो यही हुआ ना कि जिसका मैंने जीन को चेंज कर दिया, तो ट्रांसजेनिक ऑर्गेनिज्म वही है जिसके अंदर का जीन को हमने क्या किया, चेंज कर दिया। जिसका हमने चेंज किया उसी को हम कहते हैं अनुवांशिकता रूपांतरित जीव। अब इसी को डिफाइन कर दीजिए अपने लैंग्वेज में, या आप मेरे लैंग्वेज में भी कर सकते हैं कि the organisms in which the genetic materials, तो genetic materials are both DNA और RNA. In the most organisms in this world the genetic material is या are DNA, but in the virus the genetic material is what? RNA. So both are genetic material in the organisms, it depending upon the which organisms are. If the human या अनदर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म या prokaryotic organism, the genetic material is DNA, but in virus the genetic material is the RNA. तो are changed called genetically modified organism, या देखिए यहां पर लिखे हैं ट्रांसजेनिक ऑर्गेनिज्म। लड़के यही लिखेंगे, आपका दो एग्जाम्पल भी दे रहे हैं, सुपर एग्जाम्पल, आप टेंशन मत लो। वह जीव जिसमें अनुवांशिक पदार्थ डीएनए आरएनए को परिवर्तन किया जाता है वह जीएमओ या ट्रांसजेनिक जीव कहलाता है। कहीं कोई दिक्कत, कहीं कोई परेशानी है आप लोगों को कि वह जीव जिसमें अनुवांशिक पदार्थ डीएनए आरएनए को परिवर्तित किया जाता है वह क्या कहलाता है आपका? जेनेटिकली मॉडिफाइड या ट्रांसजेनिक जीव कहलाता है। दोनों एक ही डिफिनेशन है, दोनों क्या है आपका, एक ही डिफिनेशन है, दोनों को एक ही तराजू में तोलेंगे।
ब्रासिका नेपस आरती कुमारी, वो भी ठीक है। आप ये लिख सकते हैं, अंग्रेजी में मैंने लिख दिया है कि और अच्छा ये आपका जिसमें ये अंग्रेजी हिंदी लिखा, एक पॉइंट था, फिर दूसरा पॉइंट में भी अंग्रेजी हिंदी लिख दिया है। The biological desired products are obtained from genetically modified organism. तो जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म हमने इसलिए बनाया क्योंकि हम इसमें जैविक और ऐच्छिक उत्पाद को बना सकें। जैसे हम लोगों में इंसुलिन जो नहीं बनता है तो हम लोग इंसुलिन कहाँ बनाते हैं? बैक्टीरिया में। तो बैक्टीरिया में मैंने जीन चेंज किया तब ना, बैक्टीरिया में कौन सा जीन चेंज किया? इंसुलिन जीन। आ इंसुलिन जीन कहाँ से लाया? ह्यूमन का जीन। और किसमें डाला? वेक्टर की सहायता से हमने कहाँ डाला? कहाँ डाला वेक्टर की सहायता से? हमने बैक्टीरिया में डाला। तो वही बात है कि the biological desired products are obtained. कम से कम दो तीन पॉइंट लिखेंगे, सब में दो दो पॉइंट लेके चले हैं हम, और या तो एक एग्जाम्पल लेके चले हैं ताकि आपको खजाना में कमी ना हो। लिख लें अपने से, जैविक एवं ऐच्छिक उत्पाद प्राप्त किया जाता है। अब आ जाइए, एग्जाम्पल बहुत सारे हैं। ट्रांसजेनिक माइस, ट्रांसजेनिक कॉज जिसमें अल्फा एंटीट्रिप्सिन प्रोड्यूस होता है उसके मिल्क में, ट्रांसजेनिक कॉटन, कॉटन से भी क्या होता है, बहुत अच्छा प्रोडक्ट बनता है, एक वायरल एक जो है प्रोटीन बनता है जिसका नाम है क्रिस्टल प्रोटीन, जो कि वहां के बॉल वार्म को मार देता है, यानी कि कीड़े को मार देता है। परेशानी हो गया क्या? अच्छा, बैक्टीरिया लिखने से नहीं चलेगा आरती, किसमें लिखना है आपको, कौन सा बैक्टीरिया? तो ई कोलाई में आपने चेंज किया था ट्रांसजेनिक एनिमल्स, ट्रांसजेनिक प्रोटीन्स डाला था जिसका नाम है इंसुलिन हार्मोन, वो भी लिख सकते हैं आप, लेकिन यहां तीन लिखे हैं। कहीं को दिक्कत, कहीं परेशानी है? ये वाला में कहीं परेशानी है? ये वाला जो मैंने लिखा है आपका, ये वाला, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं यहां से, बड़ा ऐसा है क्वेश्चन, आप लिख सकते हैं, थोड़ा बड़ा कर देते हैं आप। Bacillus thuringiensis, Bacillus thuringiensis is itself a bacteria in which genes are not changed. हाँ, इसमें बीटी का जीन लिया जाता है, किसी में डाला जाता है, उल्टा मत सोचिएगा। आ जाइए, अब आ जाओ, ये वाला सवाल सबसे टेढ़ा है, पता नहीं पूछेगा कि नहीं पूछेगा। आरएनए इंटरफेरेंस एक बार पूछा है, आरएनए इंटरफेरेंस या आरएनएआई क्या है, ये एक टेक्निक है, ये क्या है या इसके बारे में लिखिए, इसे क्या समझते हैं, सब सवाल का मतलब वही होता है। जहां पर आपको आरएनए इंटरफेरेंस दे दिया हो, सबका मतलब एक ही होता है, इसलिए टेंशन नहीं लेना। इसको आरएनए अंतर्क्षेप तकनीक कहता है। तो सबसे पहली बात जानो कि दुनिया में कोई भी सेल हो, यूकैरियोटिक सेल है, यह एक प्रकार का डिफेंस तरीका है, जो डिफेंस तरीका जो है हर एक जीव अपनाता है। डिफेंस का मतलब बचने के लिए।
तुम लोगों को पता है, थोड़ा सा डिटेल में जाओगे तो डीएनए से क्या बनता है पता है आपको? एमआरएनए बनता है। सब भूल गए, एमआरएनए बनता है, इसको क्या बोलते हैं? कोई बच्चा बता सकता है? डीएनए से आरएनए बनता है, इसको क्या बोलते हैं आप? ट्रांसक्रिप्शन बोलते हैं, अनुलेखन बोलते हैं। और मैंने बोला था कि ये एमआरएनए जो है इसको साइलेंस करना है, साइलेंस करना मतलब इसको साइलेंस करना है मतलब इसका प्रोडक्ट को नहीं बनने देना है। तो यही टेक्निक जो है इसको क्या कहते हैं? आरएनए इंटरफेरेंस कहलाता है। तो हमने क्या लिखा? It is cellular defence, यानी कि सेल के लिए डिफेंस का काम करता है, जो लगभग सभी यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में पाया जाता है, which occur in all eukaryotic organisms. पहला बात, ठीक है, ट्रांसक्रिप्शन है, बड़ी अच्छा बात है। <coughs> अब कहता है कि यह एक कोशिकीय डिफेंस है जो सभी यूकैरियोटिक जीवों में पाया जाता है। ये हिंदी वाला लिखेगा, ये अंग्रेजी वाला, ये थोड़ा मिक्स में लिख दिया हमने। अब है कि इससे क्या फायदा है, तो सुनिए, एक नाम जाना था आपने, मिलवाडेगाइन इंकॉग्निशिया, नाम भूल गए। एक प्रकार का आपका जो है सूत्र जो है कृमि था, सूत्र कृमि था, भूल गए ना। ये ऑब्जेक्टिव्स अगर पूछ दे कि मिलवा जो है डिगाइन इंकॉग्नेशिया क्या है, तो ये याद है तुम लोगों को। टोबैको खैनी तो देखा होगा, खाया नहीं होगा तो खैनी देखा होगा, खाना भी मत। ये जो खैनी है इसके जड़ में जा करके एक प्रकार का नीमाटोड, नीमाटोड किसे कहते हैं, तो एक प्रकार का कृमि है ये नीमाटोड, जिसको कहते हैं सूत्र कृमि। ये सूत्र कृमि में भी अगर नाम जानना चाहेंगे तो उसका नाम है मिलवाडाइन इंकॉग्निशिया या मिलोआइडोजाइन इंकॉग्निशिया भी पढ़ सकते हो, मगर शुद्ध भाषा होता है मिलवाडेगाइन इंकॉग्निशिया। ये मिलवाडाइन इंकॉग्निशिया क्या करता है, इसके जड़ में जा करके संक्रमण करता है, इसके जड़ को नष्ट करता है और ये जो खैनी का उत्पादन क्षमता है इसको क्या करता है, कम करता है। अब सवाल है कि इसको रोकने के लिए हम क्या करते हैं, यही तकनीक लगाते हैं। कौन तकनीक? आर एन ए आई। क्या लगाते हैं आपका? R N A I. तो हमने कहा कि this technique is used in tobacco plants, tobacco plants में लगाया जाता है इस तकनीक को for prevention of nematodes Meloidogyne यानी कि मिलवाडेगाइन इंकॉग्निशिया को रोकने के लिए, ताकि उसके जड़ को नष्ट ना करे। तो यह तकनीक तंबाकू के पौधों के जड़ में होने वाले मिलवाडेगाइन इंकॉग्निशिया सूत्रकृमि से संक्रमण को क्या करता है, रोकता है, संक्रमण को रोकता है। यह थोड़ा टफ क्वेश्चन है, अगर पूछ दिया तो आपको बनाना चाहिए। और भी एक चीज लिख दिए हैं कि ये मेथड जो है in which a specific mRNA, जो एमआरएनए को क्या करता है, साइलेंस करता है, मतलब उसके प्रोडक्ट को बनने नहीं देता है। किसके द्वारा? By double strand RNA molecule. तो इस तरीका में निश्चित एमआरएनए को डबल स्टैंडर्ड आरएनए अणुओं के द्वारा क्या किया जाता है, निष्क्रिय किया जाता है। थोड़ा सा टफ है ये वाला, एग्जाम में अगर पूछे तो थोड़ा टफ है कि भाई ये डिफेंस का तरीका है सेल में, इस तरीका के डिफेंस के द्वारा हमने टोबैको को रोका है कि एक प्रकार का सूत्र किन्मी इसको जाकर के नष्ट ना करे, जिसका नाम है मिलवाडेगाइन इंकॉग्निशिया। और यह तकनीक जो है क्या किया जाता है कि मैसेंजर आरएनए, मैसेंजर आरएनए से क्या बनेगा आपका, प्रोटीन बनेगा, से डीएनए से क्या बनता है, आरएनए, यही बनता है ना। और ये आरएनए से क्या बनता है आपका, प्रोटीन। तो ये प्रोटीन को ही ना बनने दें, इसीलिए इसी को क्या करते हैं, इसी को हम लोग डबल स्ट्रैंड का एमआरएनए बना देते हैं। किसके द्वारा? डबल स्ट्रैंड आरएनए मॉलिक्यूल के द्वारा। परेशानी हो गया ऑनलाइन थोड़ा सा तो है, थोड़ा टफ है, ज़्यादा टफ नहीं है। अगर तुम समझ गए तो बहुत अच्छा, नहीं समझे तो फिर एक बार देख लेना है। आ जाओ सैंतीस नंबर, डिकम्पोजर किसे कहते हैं? जूम और कर दें, लो जूम और कर दिए। अब इससे ज़्यादा जूम करेंगे तो फट जाएगा, क्योंकि मोटा अक्षर में तो लिखा हुआ है ही, ज़्यादा मोटा नहीं बनाया है। ये डिकम्पोजर क्या है? दो बार पूछा, अपघटन करता। तुम लोग बचपन में ही पढ़ रहे हो कि वैसा जीव जो सड़े गले पदार्थों को तोड़ करके मिट्टी में मिलाता है उसे हम क्या बोलते हैं? अपघटन करता कहते हैं। अगर ये अपघटन करता नहीं हो तो जो ये पोषक तत्व है, ये पोषक तत्व को हम लोग क्या कर सकते हैं कि चक्रण नहीं कर सकते। चक्रण का मतलब जैसे मान लिया जाए ये लीफ है, ये लीफ जो है धरती पे गिरा तो ये धीरे धीरे सड़ेगा। <clears throat> किसके द्वारा सड़ेगा? अपघटनकर्ता के द्वारा, और इसमें मिट्टी में मिलेगा जो इसमें पदार्थ है।
तो तुम इसको जानते हो, तो decomposers are nothing but decomposers are क्या है आपका, हाँ, are organism that break, break down मतलब तोड़ता है डेड एंड डिकेइंग ऑर्गेनिज्म्स या फिर मटेरियल्स। मटेरियल्स ज्यादा बेस्ट रहेगा कि जो सड़ा गला जीव है या सड़ा गला जीव का अंश है या मटेरियल है, उसको तोड़ करके कहाँ पे मिलाता है आपको, मिट्टी में मिलाता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, अपघटन करता कहते हैं। हिंदी में भी मैंने लिखा कि अपघटन करता उस जीव को कहा जाता है जो सड़े गले पदार्थों को तोड़कर मिट्टी में मिलाता है। बोलिए कहीं कोई लैंग्वेज में है आपको दिक्कत? एकदम सफोस्टिकेटेड एकदम लैंग्वेज लिखा है। अर्थवार्म आप जानते हो, ये भी है केचुआ, सब में एक एक दिया है। हाँ, मशरूम दिया है जिसमें फंजा है। मशरूम कहाँ उगता है? सड़े गले पदार्थों में, और उसको और सड़ाता गलाता है। ये कवक का है। ये सम बैक्टीरिया भी है जो कि तोड़ ताड़ करके कहाँ पे मिलाता है, मिट्टी में। यानी कि डिकम्पोजर का एग्जाम्पल आपको दो तीन देना है। तो अंग्रेजी वाला अंग्रेजी में लिखेगा, हिंदी वाला हिंदी में लिखेगा। I hope you will get it, otherwise it will be very difficult to you and all. ये बहुत ज़्यादा कुछ है नहीं, हम लोग सभी पढ़ चुके हैं, हम लोग सभी डिस्कस कर चुके हैं क्लास में, बस एक बार फ्रेश हो जाना। हो गया। डिकम्पोजर में कहीं कोई दिक्कत है? डिकम्पोजर में दिक्कत है कहीं? थोड़ा पाँच दस मिनट क्लास आगे बढ़ेगा, क्योंकि दोनों एक साथ है ना, इंग्लिश हिंदी एक साथ हैं, तो थोड़ा बढ़ेगा। टाइम लिमिट नहीं है कि पैंतालीस मिनट ही हो, हो सकता है एक घंटा हो जाए, हो सकता है दस मिनट, दो तीन दिन में ख़त्म कर देंगे शॉर्ट। इसके बाद ऑब्जेक्टिव, फिर लॉन्ग क्वेश्चन भी आपको बना के दे देंगे। आप लोग बाबूजी हैं ना, तुम छोटका छोटका ननकुनिया बाबा हैं, आप लोगों को सब चीज़ जो है गेस पेपर से। एक लड़का बोला कि सर आप लैंग्वेज बता देते हैं, हम गेस पेपर से लिखते हैं। हम बोले रे ले ला, तुम गेस पेपर का लैंग्वेज लिखेगा तो मेरा ही लैंग्वेज लिखो, इससे अच्छा तो मेरा लैंग्वेज है। हाँ, चूँकि अपने से लिखते हैं, एन सी ई आर टी का लैंग्वेज रहता है। ले लीजिए स्क्रीनशॉट भाई डिकम्पोजर का, हम मना कहाँ किए हैं। और भी आगे पढ़ाना है, सुनिएगा। Decomposers are very important to any ecosystem that recycle the nutrients. किसी भी पारितंत्र के लिए अपघटन करता बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह क्या करता है, पोषक तत्व का क्या करता है, चक्रण करता है। तब ना तोड़ ताड़ के मिट्टी में मिलाना, फिर मिट्टी से प्लांट लेगा, फिर प्लांट से आदमी में लेगा, जानवर में लेगा, फिर मरेगा, फिर मिट्टी में मिलाएगा। ये भी पॉइंट लिख सकते हैं आप। कितना लिखिएगा आप, बहुत लंबा बना दिए हैं क्या? नहीं, ज़्यादा लंबा नहीं बनाए हैं। एक यहाँ पर बनाना है डिफिनेशन, इसके बाद आपका इसके बारे में, पारितंत्र के बारे में, तो दोनों अंग्रेजी भी है, आप बगल में यहाँ पर ब्रैकेट में दिए जो हैं अपर, ये आपका क्या है, हिंदी में भी है।
आ जाइए अब लास्ट क्वेश्चन ये कर लीजिए, चूंकि आज का बहुत लंबा समय तो नहीं गया। एडेप्टेशन दिख रहा है सबको? ये अनुकूलन विथ एग्जाम्पल पूछता है कि अनुकूलन किसे कहा जाता है। हम यहां पर हैं, इस रूम में है, बहुत ठंड है, हम आपको बोल दें सब चीज पहने हुए हैं, इस वातावरण में हम रह रहे हैं इतना ठंड में, इसी को अनुकूलन कहा जाता है। बस एक चीज दिमाग में रखेंगे कि वातावरण के अनुसार जब कोई जीव अपने आप को ढाल ले, वहां रहने के लायक बना दे, तो उसको हम अनुकूलन कहते हैं। अब जिसको तुम इतना सरल भाषा में लिख सकते हो लिख दो। हमने लिखा है the ability of living organisms, living organisms का जो क्षमता है टू एडजस्ट, जैसे एडजस्ट करना है देमसेल्व्स, अपने आप को, to their surrounding is called adaptation. जीवों का वह क्षमता जिसमें यह अपने वातावरण में रहने के लिए विशेष परिवर्तन करता है, इसे हम अनुकूलन कहते हैं। इसे हम क्या कहते हैं? अनुकूलन कहते हैं। कहीं कोई परेशानी है? कहीं कोई दिक्कत है आप लोगों को? अब यहां पर आ जाइए। Due to adaptation the organisms live in new environment. नया वातावरण में भी अनुकूलन के कारण रह सकता है कोई जीव, अनुकूलन के कारण जीव नए वातावरण में रहता है। चलिए कुछ एग्जाम्पल यहां पर पढ़िए, तब आपको मजा आएगा। याद है कैक्टस? कैक्टस याद है? कैक्टस क्या है याद है तुम लोगों को? नागफनी। ये जो नागफनी है, ये जो बड़ा बड़ा जो आपका क्या दिखता है आपको यहां पर, ऐसे करके नहीं दिखता है आपको? हाँ, यहां पर आपको नहीं दिखता है नागफनी ऐसे करके। और इस पर क्या होता है आपका याद है? हरा टाइप का भी पतला पतला क्या होता है, कांटा होता है, थॉर्न। तो यहां पर याद रखना कि ये जो पत्ती है, ये पत्ती क्या बन गया, कांटा बन गया। क्या बन गया? ताकि, ताकि क्या हो वहां पर पानी का लॉस नहीं हो, ताकि क्या हो, पानी का लॉस नहीं हो। और ये जो हरा टाइप का दिख रहा है ये क्या है, उसका तना है, जिसको आप स्टीम बोलते हैं। आइए तना क्या करता है आपका, प्रकाश संश्लेषण करता है। तो दोनों काम हो गया ना, भोजन भी बना लिया, अपने आप को सुरक्षा भी कर लिया कांटा से, और क्या, पानी को भी बचा लिया, पानी को भी क्या किया, बचा लिया। तो कैक्टस हैज मॉडिफाइड स्पाइन एक एग्जाम्पल, परिवर्तित कांटा। कंगारू रेट के बारे में बताए थे कि पूरा जीवन भर ये जो है डेजर्ट में रहता है, ये डिजर्ट में रहता है, ताकि वहां पर इसको जो है एक फायदा है कि इसको पानी नहीं पीना पड़ता है, पानी का जरूरत नहीं पड़ता है।
तो कैसे अपने आप को एडेप्ट किया है कि कहता है इसके अंदर जो बहुत सारा रिएक्शंस होता है ना, उसी रिएक्शन जिसको एनाबॉलिज्म कहते हैं, उसी एनाबॉलिज्म से क्या करता है ये अपने आप को पानी को प्राप्त करता है। तो दो चीज, ये कंगारू रैट जीवन भर पानी नहीं पीता है, जीवन भर पानी नहीं पीता है, और जो भी पानी प्राप्त करता है ये, तो उसके अंदर जो रिएक्शंस होता है उसके दौरान जो एच टू ओ बनता है उसी को प्राप्त करता है। और तो और ये जो अपना वेस्ट मटेरियल नाइट्रोजन का निकालता है, तो नाइट्रोजन का निकालने के लिए पानी चाहिए, लेकिन ये सॉलिड के रूप में निकालता है। किसके रूप में? सॉलिड के रूप। तब सॉलिड के रूप में निकालेगा हाँ यूरिन को, तो कोई दिक्कत नहीं है नाइट्रोजन को, तो ये भी दिक्कत हो गया। अब लास्ट आ जाइए आज का सवाल आज के पीडीएफ में, लाइकन। लाइकन क्या है? मल्ट, ये म्यूचुअलिज्म भी पूछ सकता है, सहोपकारिता क्या है, दोनों एक नहीं है, बट लाइकन किसका एग्जाम्पल है? म्यूचुअलिज्म का। तो तुम इससे भी डिफाइन कर सकते हो what is the lichen, mutualism क्या है, सहोपकारिता क्या है। तो तुम लोगों को पता है कि लाइकेंस क्या है, आर एक कॉम्प्लेक्स लाइफ, ये एक जटिल लाइफ है जिसमें दो चीज मिलके रहता है, एक शैवाल और दूसरा कवक। तो अंग्रेजी वाला क्या लिखेगा बाबा कि lichens are a complex life form that are symbiotic relationship of algae and fungi. Lichen क्या है? एक जटिल जीवन का रूप है जिसमें शैवाल और कवक क्या होता है, पारस्परिक रूप से एक साथ रहता है। और तो और फंजाई क्या करता है, प्रोवाइड न्यूट्रिएंट्स टू अलगी। कहां से? सॉइल से, मिट्टी से फंजाई क्या करेगा, न्यूट्रिएंट्स को लेगा, किसका दे, किसको देगा, शैवाल को। और शैवाल क्या करेगा, फोटोसिंथेसिस करेगा। तो यानी कवक क्या करता है, पोषक या खनिज को अवशोषित कर शैवाल को देता है, तथा कवक को शैवाल के द्वारा क्या बनाया मिलता है, भोजन मिलता है। तो दोनों को फायदा है, तो दोनों पॉजिटिव है। इसी को तुम किसमें दिखा सकता है, सहोपकारिता में। अब आ जाओ, it is indicator of SO two pollution. ये ऑब्जेक्टिव बहुत पूछता है, इसलिए मैंने इसमें लिख भी दिया। ये दो तीन बार पूछा है कि जहां अलग, जहां पे लाइकन होता हो, जिस जगह पर, जिस पहाड़ी जगह पर, जहां पर, जिस स्थान पर, वहां पर समझिए कि सल्फर का पॉल्यूशन है, सल्फर का प्रदूषण है, तो SO2, यानी कि वहां पर क्या होने वाला है आपको भविष्य में, H two S O four के रूप में बारिश होने वाली है, जिसको हम कहते हैं अम्लीय वर्षा। क्या बोलते हैं इसको? अम्लीय वर्षा। कहीं कोई दिक्कत है यहां तक?
सॉरी, कहीं कोई दिक्कत है? लाइकेन क्या है? तो दो जीवों का जो दोस्ती है, एक आपका रूममेट का और आपका दोस्ती है, एक रोटी बनाता है तो दूसरा क्या करता है, बर्तन धो देता है। बट वही यहाँ दोस्ती है। क्या दोस्ती है पता है ना? ये दोस्ती है कि एक खाना बनाता है और दूसरा जो है, दूसरा जो है उसको न्यूट्रिएंट्स, पोषक तत्व मिट्टी से निकाल के देता है। कहीं कोई परेशानी रह गया क्या? और last one is that it is indicator of SO2। ये दो तीन बार पूछा है तो मैंने फिर से याद दिलाने के लिए एक पॉइंट लिख भी दिया, ये भी लिख सकते हैं। कल भी हम आपका 10 या 12 क्वेश्चन लाएँगे इंग्लिश मीडियम का एक साथ, दो तीन दिन में शॉर्ट खत्म कर लेंगे, फिर इसके बाद ऑब्जेक्टिव खत्म कर लेंगे, फिर कूदेंगे किसके बीच में चार दिन पांच दिन लॉन्ग क्वेश्चन के बीच हम लिख के दे देंगे और समझा देंगे, आपको परेशानी नहीं होना। बोलिए यहां पर कोई दिक्कत है आपका? It is indicator of SO2, कौन है इंडिकेटर आपका? लाइकेन। और सब हमने लिख दिया है, और आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर के सबको बना लेंगे या रुक रुक के पॉज करके लिख लेंगे और एक बार पढ़ लेंगे। कल फिर ग्यारह बारह सवाल करेंगे, फिर एक दिन ग्यारह बारह सवाल करेंगे, लगभग खत्म हो जाएगा। और भी कुछ सवाल होगा तुम लोग लिख के भेज देना, लिख के भेज देना। और बहुत लड़कों का कहना है कि सर थोड़ा सा पीडीएफ बना करके चार लाइन तीन लाइन दे दीजिए, लिखने में सुविधा होगा, कर देंगे हम, कोई दिक्कत नहीं है। बट दिख रहा है ना अच्छा से, ये जो पीडीएफ बनाया इसमें आपको दिख रहा था ना अच्छा से, परेशानी नहीं था ना? क्योंकि अब हम तो तुम लोग को जैसा दिखेगा उसी तरह करेंगे ना। ये अगर लिखा हुआ है, चूंकि छपाने का समय नहीं है मेरे पास, अपने से लिख करके थोड़ा सा दिखा देंगे। ओके बाय, अच्छे से रहो, अच्छे से एग्जाम का तैयारी करो, होपफुली तुमको कोई दिक्कत नहीं होगा, आराम से मस्त से पढ़ो, जो दिक्कत होगा फिर हम हैं। Okay bye.